नमस्कार। महाराष्ट्र के जो एक्स पुलिस कमिश्नर हैं parambir singh को लेकर के एक बहुत बड़ी और ब्रेकिंग खबर आ गई है कि उनकी समस्याएँ जो है वो अभी पूरी तरीके से बढ़ने वाली है, क्योंकि मुंबई पुलिस ने जो नोटिस भेजा है उस पर पूरी तरीके से सीक्रेट जो मीटिंग हुई है उनकी sachin waze को लेकर के, उस पर बड़ी खबर है। बात करेंगे आपको आगे इस वीडियो में, लेकिन आपको बताऊँ कि एक बहुत बड़ा एक्टर है जिसकी संपत्ति 410 करोड़ रुपए ईडी ने कैसे जब्त किया है और वो कौन सा बड़ा एक्टर है, आगे इस विषय में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बात करें कि इससे पहले sachin waze जो है वो किस तरीके से और कौन से कांड में वो जेल के अंदर अभी बंद हैं एंटीलिया केस में, ये सब कोई जानते हैं। लेकिन बीच में ही चांदीवाल कमीशन में जिस तरीके से एक बंद कमरे में sachin waze और parambir singh की जो सीक्रेट मीटिंग हुई थी और सीक्रेट मीटिंग में क्या-क्या बातें हुई, क्या-क्या खुलासा हुआ, कुछ ऐसे मुद्दे को लेकर के दोनों में किस विषय पे बात हुई, अब इस विषय की जो है वो मुंबई पुलिस पूरी तरीके से जांच कर रही है कि आखिर parambir singh और sachin waze दोनों मिलकर के एक बंद कमरे में क्या सीक्रेट मीटिंग कर रहे थे, किस विषय में बात कर रहे थे। अब इसी पे पूरी तरीके से मुंबई पुलिस जो है वो पूरी तरीके से एक्शन में आ चुकी है और यहां पे पूरी तरीके से नोटिस उन्होंने भेज दिया है। अब किस पे नोटिस भेजा है यह भी आपको मैं बता दूं कि कुछ दिन पहले की बात है कि parambir singh पूरी तरीके से ये कहे हुए पाते हैं कि मुझे मुंबई पुलिस से ही डर लगता है, हम मुंबई पुलिस जाएंगे तो हमें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो इस तरह से महाराष्ट्र सरकार और मुंबई पुलिस पे उन्होंने आरोप लगाया था। तो वहां की सरकार ने यह कहा कि जो इंसान उसी, अ, वर्दी में हो और वहां पे काम किया हो उसको कैसे उस पुलिस से ही डर लगेगा और कैसे ये बातें कह रहे हैं। तो पूरी तरीके से यहां पे मुंबई पुलिस ने भी लतार लगाई थी parambir singh को लेकर के और पूरी तरीके से यह भी आरोप लगाया था मेरा तबादला कर दिया गया होमगार्ड में, तो इस कारण से ये सारी चीजें हो रही है। कैसे वो एक पूर्व गृह मंत्री यानी होम मिनिस्टर को जो है अनिल देशमुख के ऊपर इन्होंने 100 करोड़ का वसूली कांड का बम फोड़ा था, तो इस पर पूरी तरीके से विवाद चली थी। लेकिन उसी विषय में आगे जब बढ़ते हैं तो एक मुद्दा निकल करके सामने आता है कि यहां पे parambir singh और sachin waze जो कि मीटिंग करते हैं किस विषय को लेकर के, तो यहां पे मुंबई पुलिस ने कारण बताओ नोटिस जो है वो भेज दिया है। अब किसको भेजा है यह भी जान लीजिए कि 4 पुलिसकर्मी को मुंबई पुलिस ने कारण बताओ नोटिस भेज करके यह पूछा है कि उनको कैसे एक बंद कमरे में जाने दिया गया और किस लिए उनको सीक्रेट मीटिंग करवाई गई parambir singh की और sachin waze की, किस पर्पज से, किस विषय में। ये जांच जो है वो पूरी तरीके से होनी चाहिए। तो इस पे पूरी तरीके से मुंबई पुलिस जो है वो पड़ी हुई है और क्यों जांच हो रही है ये भी आपको बताएंगे, क्योंकि जिस तरीके से आरोप जो है parambir singh बार-बार लगा रहे हैं, कभी महाराष्ट्र सरकार पे, कभी पूर्व गृह मंत्री पे, तो कभी महाराष्ट्र की पूरी सत्ता पे। तो ये सारे जो आरोप लगा रहे हैं, तो इस पे मुंबई पुलिस ने भी पूरी तरीके से इनके ऊपर अब जांच करनी शुरू कर दी है और कहीं ना कहीं ये जो एक्शन उन्होंने लिया है नोटिस भेज करके, तो इस पे पूरी तरीके से parambir singh फंसते हुए दिख रहे हैं। कुछ दिन पहले parambir singh के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी हुआ था, तो फिर कुछ दिन पहले कुछ जनता लोगों ने ही और कुछ आ, मीडिया लोगों ने ही ये कहना शुरू कर दिया था कि ये भगोड़ा है और कुछ राजनेता लोगों ने भी कह के ये पूरी तरीके से कह दिया था कि parambir singh जो है वो देश छोड़ करके भाग गया है। तो क्यों भागा? और यहां पे अनिल देशमुख ने भी ये कहा था कि जो हमारे ऊपर आरोप लगा रहे हैं कि हम 100 करोड़ रुपए का वसूली करते थे और आरोप लगाने वाला ही फरार है, तो ये आरोप और ये जो लेटर बम उन्होंने फोड़ा था ये कहीं ना कहीं कमजोर होता हुआ दिखा है। लेकिन जिस तरीके से parambir singh फिर सामने आ जाते हैं और पूरी तरीके से खुली किताब की तरह बातें निकल करके सामने आ जाती है और पूरी तरीके से ये सीबीआई को भी जाकर के बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स देते हैं, जिस कारण से देख लीजिए कि आज अनिल देशमुख जो हैं वो जेल के अंदर ही हैं, वही जेल में है, ऑर्थर रोड जेल में, जहां की बड़े-बड़े आतंकवाद और सीरियल किलर की सीरियल बम ब्लास्ट वाले ऐसे लोग भी उस कैद में रह चुके हैं, उस जेल में रह चुके हैं। तो वहां पे अनिल देशमुख को रखा गया है और वही स्थिति, वही जेल की तरह जो आम जनता जैसे सोती है, जैसे जागती है, जो खाती है, बिल्कुल वही स्थिति। सोच लीजिए कि महाराष्ट्र के गृह मंत्री एक वक्त हुआ करते थे और आज नीचे सो करके जिंदगी बिता रहे हैं। तो ये 100 करोड़ रुपए वसूली किस काम का, वो 100 करोड़ रुपए जो जमा करके रखे हैं वो किस काम का, जब हमें वही स्थिति से झेलनी है। तो कहने का मतलब यही कि अगर गलत करेंगे तो हमारे साथ भी गलत होगा। ये पूरी तरीके से इस केस से यही दिखता है। लेकिन parambir singh जिस तरीके से बड़े-बड़े आरोप जो लगा रहे थे, तो यहां पे जिस तरीके से अनिल देशमुख बार-बार ये कह रहे थे कि आरोप लगाने वाला कहां है, तो सामने आकर के इन्होंने पूरी तरीके से सफाई दी थी। और फिर अब यहां पे सचिन वझे से क्या ये मीटिंग कर रहे हैं, तो ये भी अब एक पूरी तरीके से विवाद खड़ा हो रहा है। वो मीटिंग, वो आरोपी जो जेल में पूरी तरीके से बंद है और कहीं ना कहीं एक बड़े, अ, जो कांड को अंजाम दिया एंटीलिया केस, जो कि, अ, बहुत बड़े रिचेस्ट पर्सन जो कि, अ, मुकेश अंबानी के घर के नीचे, अ, जिलेटिन की छड़ें लगा देना, इसे आरोप में सचिन वझे अभी तक जेल में है। और वैसे लोगों से parambir singh क्या सीक्रेट मीटिंग कर रहे हैं, इसकी पूरी तरीके से अब जांच जो है वो मुंबई पुलिस तो कर रही है और इसके लिए अब, अ, कारण बताओ नोटिस भी भेज चुकी है 4 पुलिसकर्मी को। लेकिन दूसरी और सबसे ब्रेकिंग और बड़ी खबर आ रही है कि एक बहुत बड़ा एक्टर है, उसके संपत्ति यानी 410 करोड़ रुपए को ईडी ने जब्त कर लिया है। अब ये एक्टर कौन है ये भी मैं आपको बता दूं, हालांकि ये फ्लॉप एक्टर है और ये साउथ इंडस्ट्री में भी इन्होंने कुछ दिन काम किया था और ये 410 करोड़ रुपए कैसे इनका जब्त हुआ है, ईडी एक साल पहले ही इनके ऊपर केस ठोकी थी, लेकिन अभी फिलहाल उनकी जो जब्त हुई है पूरी प्रॉपर्टी, जिस कारण से वो पूरी तरीके से बौखलाए हुए हैं, उनकी गिरफ्तारी भी हुई। लेकिन आपको बताऊं कि ये सचिन जोशी जैकपॉट फिल्म में एक गाना आया था कभी जो बादल बरसे, उसमें सचिन जोशी ने सनी लियोन के साथ काम करी थी। हालांकि उस फिल्म को ज्यादा पसंद नहीं किया गया, लोगों ने उस फिल्म को सपोर्ट भी नहीं किया। लेकिन आपको मैं बता दूं कि ये जो सचिन जोशी है वो राज कुंद्रा यानी शिल्पा शेट्टी के पति का एक्स बिजनेस पार्टनर है। यानी ईडी ने इनकी पूरी प्रॉपर्टी 330 करोड़ का फ्लैट और 80 करोड़ की जमीन को पूरी तरीके से जब्त कर लिया है। यानी 410 करोड़ की प्रॉपर्टी पूरी तरीके से सचिन जोशी की जब्त कर ली है ईडी ने। अब आपको यह भी मैं बता दूं कि सचिन जोशी ने जिस तरीके से पैसे को इकट्ठा करके जमा करके रखा था, ये पूरी तरीके से ईडी को भनक लग चुकी थी। और आपको बता दूं कि ओमकार बिल्डर्स ये एक रियल एस्टेट कंपनी है और इसके मालिक जो हैं वो सचिन जोशी खुद हैं। तो यहाँ पे ईडी को पूरी तरीके से पता चल जाती है कि इस कंपनी से, ओमकार ग्रुप से ये पूरी तरीके से धांधली हो रही है, रियल एस्टेट का बिजनेस पूरी तरीके से फैलाया जा रहा है और कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर पूरी मनी लॉन्ड्रिंग चल रही है। तो ईडी को जब ये बात खबर आती है, पता चलता है, तो इन्होंने पूरी तरीके से इनको घर से ही टांग लिया और इनसे पूछताछ शुरू कर दी। और पूछताछ में सब कुछ पता चला कि ये इंसान धांधली करता है, मनी लॉन्ड्रिंग करता है और बड़े-बड़े लोगों से पैसे भी ऐंठता है। तो ये सारी चीजें निकल करके सामने आई। Then ED ने गिरफ्तार करके सचिन जोशी के 410 करोड़ रुपए जब्त कर लिए। अब ऐसी स्थिति में सचिन जोशी हैं वो क्या करेंगे, अब ये आने वाला समय बताएगा। हालांकि ये bollywood इंडस्ट्री में भी नहीं चल पाए और इनकी फिल्में भी नहीं चली और जो पैसे जमा कर रखे थे धांधली के वो भी चले गए। आप क्या सोचते हैं इन सारे मुद्दों पे अपनी विचार जरूर व्यक्त करें और सही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें और अपना ध्यान रखें। सत्यमेव जयते।